हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ।
कशेरुकी वर्टिब्रेटा को देखते हैं। कशेरुकियों को जो पाँच वर्गों में बांटा गया है, मत्स्य, उभयचर, सरीसृप, पक्षी और स्तनधारी। इन पाँच वर्गों में अंतर किस प्रकार किया जाता है, कौन कौन सा डिसाइड करेगा, कैसे डिसाइड होगा ये मत्स्य वर्ग का है, ये उभयचर का है, ये सरीसृप का है, ये पक्षी का है, ये स्तनधारी का है। तो कुछ प्रॉपर्टीज होते हैं, जैसे उसके हृदय में चेम्बर कितने हैं, कोष्टक कितने हैं, उसका परिसंचरण तंत्र कैसा है, उत्सर्जी पदार्थ उसका क्या है, उत्सर्जी अंग क्या है, श्वसनी अंग क्या है, रक्त का प्रकार कैसा है, निषेचन किस प्रकार से होता है। तो ये दो चार पाँच जो हैं ऐसे प्रॉपर्टीज हैं जो ये निर्धारित करते हैं कि कौन किसमें जाएगा। तो कशेरुकी जो जिन्हें पाँच वर्गों में बांटा गया है, मत्स्य, उभयचर, सरीसृप, पक्षी और स्तनधारी, इन्हें डिवाइड करते हैं। कोष्टक यानी कि उनके हृदय में चेम्बर, दो चेम्बर होते हैं। मत्स्य के हृदय में दो चेम्बर होते हैं, जिसमें से फर्स्ट आलिंद और सेकंड निलय, एक आलिंद और एक निलय होता है। ए फॉर आलिंद, एन फॉर निलय। जब दो चेम्बर होंगे तो एक आलिंद एक निलय होगा, जब चार चेम्बर होंगे दो आलिंद दो निलय होगा, जब तीन चेम्बर होंगे तो पहला दो आलिंद और एक तीसरा निलय हो जाएगा। तो कोष्टक कितने होते हैं? मत्स्य में दो, उभयचर में तीन, दो आलिंद और एक निलय। निलय के वेंट्रिकल भी बोलते हैं, इसलिए भी लिखा है। सरीसृप में तीन, दो आलिंद एक निलय, पक्षी में चार, दो आलिंद एक दो निलय, और स्तनधारी में भी चार, दो आलिंद और दो निलय। यानी कि कहने का मतलब कि उनके हृदय में चेंबर कितने होते हैं? मत्स्य में दो, उभयचर सरीसृप में तीन तीन, पक्षी और स्तनधारी में चार चार। यानी कि मत्स्य में दो, उभयचर में तीन, सरीसृप में तीन, पक्षी में चार, स्तनधारी में चार। पहले दो है, उसके बाद दोनों में तीन तीन है, उसके बाद दोनों में चार चार है। परिसंचरण तंत्र, एक चीज और बता दें, एकल पर एक, एक बार परिसंचरण करने के लिए दो चेंबर चाहिए, एक आलिंद चाहिए, एक निलय चाहिए। तो दो चेंबर अगर होगा, दो कोष्टक होगा, एकल परिसंचरण तंत्र होगा। अगर चार चेंबर होगा, दो आलिंद और दो निलय, तो डबल सर्कुलेशन हो जाएगा। लेकिन अगर तीन होगा तो डबल सर्कुलेशन नहीं हो पाएगा, सिंगल भी नहीं हो पाएगा। सिंगल तो हो जाएगा लेकिन एक बच जाएगा, तो इसे बोलेंगे अपूर्ण दोहरा, यानी कि इनकम्प्लीट डबल। तो परिसंचरण तंत्र कैसा होता है? इसमें दो है चेंबर है तो एकल परिसंचरण तंत्र मिल जाएगा इसमें। इसमें तीन है तो एक तो एकल परिसंचरण बना लेगा, एक चेंबर बच जाएगा तो दो अपूर्ण दोहरा बनाएगा, यानी कि अपूर्ण दोहरा तंत्र मिलता है इसमें। इसमें भी तीन है तो अपूर्ण दोहरा। पक्षी में चार हैं, चार हैं तो दो और दो दोहरा तंत्र मिल जाएगा। और स्तनधारी में भी चार हैं तो डबल सर्कुलेशन सिस्टम मिल जाएगा यहाँ भी।
उत्सर्जी पदार्थ, मत्स्य का उत्सर्जी पदार्थ क्या है? अमोनिया। मत्स्य अमोनिया उत्सर्जित करता है। मत्स्य म शब्द आया है और अमोनिया में भी म है, तो मत्स्य अमोनिया उत्सर्जित करता है। और बाकी सब यानी कि उभयचर, सरीसृप, पक्षी और स्तनधारी यूरिया उत्सर्जित करते हैं। यूरिया, पक्षी दरअसल यूरिक अम्ल उत्सर्जित करता है, बाकी सब यूरिया। उत्सर्जी अंग, उत्सर्जी अंग क्या है? यानी कि उत्सर्जी पदार्थ कहाँ से उत्सर्जन होता है, सर कहाँ से होता है, तो उत्सर्जी अंग क्या है? मत्स्य में गलफड़ा होता है, गलफड़े से ही उत्सर्जन करता है ये, और बाकी सब में वृक्क अर्थात किडनी होता है। मत्स्य अमोनिया उत्सर्जित करता है और इसलिए वो गलफड़े से उत्सर्जित करता है। बाकी सब यूरिया उत्सर्जित करते हैं, वो किडनी वृक्क से उत्सर्जित करते हैं। श्वसनी अंग क्या है? मत्स्य का गलफड़ा है, जो मत्स्य के लिए जो उत्सर्जी अंग है वहीं श्वसनी अंग भी है, तो श्वसनी अंग क्या है? गलफड़ा है। क्यों? क्योंकि ये पानी में रहता है तो गलफड़े सांस लेता है मछली। उभयचर, उभयचर क्या करते हैं? पानी में भी रहते हैं और जल थल में भी रहते हैं, यानी जल में थल दोनों में रहते हैं। तो जब जल में रहते हैं तो, तो जल में रहते हैं त्वचा सांस लेते हैं, त्वचा अथवा मौखिक गुहा से सांस लेते हैं, और जब बाहर रहते हैं पानी से तो फेफड़े से सांस लेते हैं। तो उभयचर के लिए त्वचा, फेफड़ा और मुखी गुहा ये उत्सर्जी श्वसनी अंग है। सरीसृप फेफड़ा सांस लेता है, पक्षी फेफड़ा से, और स्तनधारी भी फेफड़े से सांस लेते हैं। तो इन तीनों के लिए श्वसनी अंग फेफड़ा है। रक्त का प्रकार क्या है? मत्स्य में ठंडा खून होता है, उभयचर का भी खून ठंडा होता है, सरीसृप का भी खून ठंडा होता है, इन तीनों का खून ठंडा होता है। लेकिन पक्षी का गर्म खून होता है और स्तनधारी का खून गर्म होता है। गर्म खून और ठंडे खून में अंतर यह है कि जिनका खून ठंडा होता है वो टेम्परेचर के हिसाब से अपने आप को उस अनुसार ढाल सकते हैं, लेकिन जब जिनका खून गर्म होता है वो अपने आप को नहीं ढाल सकते। हम लोग जंतु में आते हैं, स्तनधारी में आते हैं हम लोग, इसलिए हम लोग खून गर्म होता है, हम लोग टेम्परेचर के अनुसार अपने शरीर के तापमान को कम अथवा अधिक नहीं कर पाते हैं। लेकिन मत्स्य, उभयचर और सरीसृप का खून ठंडा होता है, ये लोग बाह्य टेम्परेचर, वातावरण के टेम्परेचर के अनुसार अपने शरीर के तापमान को भी कम अथवा अधिक कर लेते हैं। निषेचन का प्रकार, निषेचन किस प्रकार से होता है? मत्स्य में आंतरिक और बाह्य दोनों प्रकार से होता है। आंतरिक निषेचन का मतलब कि मादा के शरीर के अंदर जाकर निषेचन होगा। आंतरिक निषेचन जैसे मनुष्य में हो करते हैं निषेचन, तो मादा के शरीर के अंदर जाकर निषेचन होगा। और बाह्य निषेचन का मतलब कि शरीर पर, उनके शरीर के बाहर एक छोटा सा कोष होता है, उस कोष में निषेचन होता है शरीर के बाहर ही, त्वचा के पास, तो <clears throat> त्वचा पर। तो निषेचन का प्रकार आंतरिक है या बाह्य है, ये देखते हैं। मत्स्य में आंतरिक भी होता है किन्हीं किन्हीं में, और किन्हीं किन्हीं में बाह्य होता है, क्योंकि मत्स्य एक वर्ग है ना, सिर्फ मछली का नाम नहीं, इसमें बहुत सारे वर्ग आते हैं। तो आंतरिक और बाह्य दोनों प्रकार का निषेचन होता है।
उभयचर में बाह्य निषेचन होता है, बाह्य निषेचन उभयचर में होता है और बाकी तीनों में आंतरिक निषेचन होता है, यानी कि सरीसृप, पक्षी और स्तनधारी में आंतरिक निषेचन होता है। निवास, निवास कहाँ करते हैं ये? मत्स्य वर्ग के जीव जल में निवास करते हैं, उभयचर जल और थल दोनों में निवास करते हैं। सरीसृप, पक्षी और स्तनधारी ये थल पर निवास करते हैं। सरीसृप ऐसे होते हैं जो रेंग कर चलते हैं, जो रेंग कर चलते हैं, पैरों में चार पांच अंगुलियां जिनके पाई जाती हैं। अगर पैर हो तो, सर्प के तो पैर ही नहीं होते हैं तो कहाँ से मिलेगा। कर्णपल्लव नहीं पाया जाता है सरीसृप में। कर्णपल्लव मतलब एक कान, ये कान दिख रहे हैं तो कान नहीं मिलते हैं सरीसृप में, कर्णपल्लव नहीं मिलता है। अगर पैर हो तो उनमें चार पांच अंगुलियां मिलती है, नहीं है तो कोई बात नहीं, लेकिन वो महत्वपूर्ण क्या है कि रेंग कर चलते हैं। पक्षी क्या करते हैं? उड़ते हैं, आकाश में उड़ने वाले होते हैं, क्योंकि उनमें प्नोटिक बेन होती है, आगे बताएंगे। और स्तनधारी कौन होते हैं? बच्चे देने वाले होते हैं। त्वचा, इनका त्वचा कैसा होता है? मत्स्य का त्वचा दृढ़ और शल्क सहित होता है। मछली पर शल्क लगे होते हैं, आप देखे होंगे इस प्रकार से, इस प्रकार से शल्क लगे होते हैं। अभी ये मछली आगे दिखाएंगे हम, तो इस पर शल्क लगे होते हैं, यानी कि खुरदरा एक त्वचा। वो शल्क यूनिडायरेक्शनल होता है, यानी कि एक सा ए, आगे तो जा सकता है लेकिन पीछे आने में समस्या करता है वो शल्क, तो वो शल्क होता है, उसे शल्क कहते हैं। तो दृढ़ और शल्क सहित इनके त्वचा होता है। उभयचर का नम और शल्क रहित होता है, उभयचर में शल्क नहीं होता, जैसे मेढक को देखेंगे तो उसमें शल्क नहीं होता है ना। सरीसृप, इनका शुष्क त्वचा होता है, जैसे छिपकली को देख सकते हैं आप, या गिरगिट को देख सकते हैं, किसी को देख सकते हैं, तो उनका ये त्वचा जो होता है शुष्क होता है, सूखा हुआ होता है तथा खुरदरा होता है। आप गिरगिट को आसानी से समझ सकते हैं गिरगिट को देखकर कि उनका त्वचा बिल्कुल शुष्क है, सूखा हुआ है और खुरदरा है और शल्क सहित है। शल्क गिरगिट के ऊपर शल्क होता है ना, और ऐसे भी देख सकते हैं कि छिपकली जो है वो अपने शल्क को केंचुली के रूप में बाहर निकालती है जब पुराना हो जाता था, या सर्प भी, सांप भी अपने शल्क को केंचुली के रूप में निकालता है तो केंचुली देता है। पक्षी में पूंछ में, पूंछ व पंख में तैल ग्रंथियां पाई जाती हैं पक्षियों के, और स्तनधारियों का त्वचा जो है बालों एवं रोम, रोम से ढकी होती है, जैसे भैंस देख लीजिए, गाय देख लीजिए, या मानव शरीर को ही देख लीजिए, पूरे शरीर में बाल होता है, बाल नहीं होता है तो रोम होते हैं, रोम। इनेमा क्या है? इनेमा हमने बताया था, अरस्तु ने दो भागों में बांटा था, एनेमा, इनेमा। इनेमा क्या है? एनेमा वो होते थे जिनमें लाल रक्त नहीं पाया जाता है, और इनेमा ये होते हैं जिनमें लाल रक्त पाया जाता है। तो इन तो सब में, ये तो कशेरुकी है ना, सब कशेरुकी के प्रकार है, तो इनमें तो लाल रक्त मिलता है, तो इसे इनेमा बोलेंगे। प्रिंटिंग मिस्टेक है। इनेमा यानी कि अंडायुज कौन है, जरायुज कौन है? तो मत्स्य अंडायुज उभयचर भी अंडायुज, सरीसृप भी अंडायुज और पक्षी भी अंडायुज, सब अंडायुज होते हैं, केवल स्तनधारी जरायुज होता है, यानी कि सब अंडे देते हैं, स्तनधारी बच्चा देते हैं। इनमें यानी कि मत्स्य में युग्मित तथा अयुग्मित मीन पंख होता है। युग्मित का मतलब जोड़ा में, अयुग्मित मतलब बिना जोड़ा। जैसे जैसे सपोज़ करिए ये मछली है तो इधर पंख होता है, इधर पंख होता है, फिर इधर पंख होता है, इधर, तो ये और ये युग्मित हैं, ये और ये युग्मित हैं, लेकिन एक पंख पीछे भी होता है, वो अयुग्मित कहलाता है। तो इस प्रकार से अभी मछली दिखाएँगे हम अगले स्लाइड में। युग्मित मीन पंख होता है। उभयचर में एक से अधिक जोड़ी पलकें होती है, एक से अधिक जोड़ी, जैसे मेढक, मेढक में तीन जोड़ी पलकें होती हैं। सरीसृप संकुचन व शिथिलन हेतु पसलियां होती हैं। सरीसृप में हड्डियां नहीं पाई जाती हैं, सरीसृप में पसलियां होती हैं। जैसे सर्प, सर्प में हड्डी नहीं होती और पसली होती है। और हड्डी पसली में अंतर हमने थोड़ा सा अभी बताया है और ज़्यादा डिटेल्स में कंकाल तंत्र में बताएंगे। तो इसमें पसलियां होती है ताकि वो अपने आप को आसानी से मोड़ सके। छिपकली भी देखते हैं अपने आप को आसानी से मोड़ लेती है, सर्प तो पूरा लपेट लेता है। तो अगर हड्डी होता तो नहीं ऐसा हो पाता, लेकिन हड्डी नहीं होता क्या होता है, पसली होता है जो लचीली होता है। पक्षी में अग्रपाद पंखों में रूपांतरित हो जाता है। पक्षियों में अग्रपाद आगे वाला पाद होता है, केवल दो ही पैर होते हैं और दो आगे वाला पैर पंख बन जाते हैं, पंखों में रूपांतरित हो जाते हैं। और स्तनधारी में त्वचा में वसामय स्वेद ग्रंथियां होती है। मत्स्य में वायु की एक थैली होती है। वायु की थैली होती है जो दरअसल मछलियां जब जल के अंदर ज़्यादा नीचे जाती हैं तो जल का दबाव उन पर पड़ता है, तो उसको कम करने के लिए, जल का दबाव को बैलेंस करने के लिए इनमें वायु की एक थैली होती है, उसमें वायु भर लेती हैं। उभयचर में एक क्लोका होता है और सरीसृप में भी क्लोका होता है। क्लोका क्या होता है? क्लोका भी इनके शरीर के बाहर एक ऐसा कोष होता है जहाँ पर जनन मार्ग और जहाँ पर जनन मार्ग या पाचन तंत्र ये सब आकर यहीं पे खुलते हैं क्लोका में। इसको आगे फिर अभी देखेंगे क्लोका। पक्षी अस्थियां खोखली होती है पक्षियों की। खोखली क्यों होती हैं? खोखली एवं वायुक्त क्यों होती हैं? ताकि उनकी उड़ने में सहायता मिले। और स्तनधारी में दुग्ध उत्पादक ग्रंथियां होती है। आप देखते हैं कि ये सब मत्स्य, उभयचर, सरीसृप और पक्षी, ये सब के सब अंडायुज हैं। अंडायुज, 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 सब अंडे देते हैं। लेकिन स्तनधारी क्या करता है? बच्चा देता है, जरायुज है यानी बच्चा देता है, इसलिए इसमें दुग्ध उत्पादन ग्रंथियां होती हैं और इन सब में नहीं होती हैं। उदाहरण इसका देखते हैं। उदाहरण इन्हीं सब प्रॉपर्टियों के आधार पर हम लोग डिसाइड करते हैं कि कौन मत्स्य होगा, कौन उभयचर होगा, कौन सरीसृप होगा, कौन पक्षी और कौन स्तनधारी। अब उदाहरण देख लेते हैं। मत्स्य के उदाहरण है रोहू, शार्क, टारपीडो, समुद्री घोड़ा इत्यादि। मेढक के उदाहरण है, सॉरी सरीसृप का उदाहरण है मेढक, पंखसरत, सेलामेंडर, गोल्डन मेंटल इत्यादि। सरीसृप का उदाहरण है छिपकली, सर्प, कछुआ, मगरमच्छ इत्यादि। पक्षी का उदाहरण है कबूतर, मोर, शुतुरमुर्ग, गिद्ध का तो उदाहरण आप जानते हैं। स्तनधारी का मनुष्य, कुत्ता, बंदर, हाथी, व्हेल, इसका भी जानते हैं। मेढक देखे ही हैं। सेलामेंडर और सरपेंटर, ये जो जैसे छिपकली होती है उसी प्रकार का होता है, उसे बिंदी बिंदी होता है। ये सेलामेंडर जल में रहता है अधिकांशतः।